हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप 50 क्वेश्चन में आपका welcome है दोस्तों। तो ये वीडियो का बयालीसवां पार्ट है दोस्तों, इससे पहले भी इकतालीस पार्ट बनाए जा चुके हैं, वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हैं दोस्तों। तो ये 50 के 50 क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना इस वीडियो को, क्योंकि आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होने वाला है दोस्तों ये वीडियो। शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो को। क्वेश्चन है, निम्नांकित में से राजस्थान का कौन सा अधिसूचित विशेष आर्थिक क्षेत्र बीकानेर से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B R N B infrastructure है, जो कि बीकानेर से संबंधित है। नेक्स्ट है, सन 2014 में नालको ने राजस्थान में अपना दूसरा पवन ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी लुदरवा के अंदर स्थापित किया है नालको ने अपना राजस्थान में दूसरा पवन ऊर्जा संयंत्र सन 2014 में। नेक्स्ट, सर्वाधिक शुष्क स्थान है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी फलोदी है, जो कि सर्वाधिक शुष्क स्थान है। नेक्स्ट है, सेवण घास पाई जाती है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स बिल्कुल करेक्ट है, जैसलमेर के अंदर पाई जाती है सेवण घास। नेक्स्ट है, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान संस्थान कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स जोधपुर में स्थित है शुष्क वन अनुसंधान संस्थान। नेक्स्ट है, किस जिले के समूह में अधिकतम वन क्षेत्र पाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बारह उदयपुर चित्तौड़गढ़ इस जिलों के समूह में सर्वाधिक वन क्षेत्र पाया जाता है। नेक्स्ट है, अमृता देवी पुरस्कार किस क्षेत्र में संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the one संरक्षण से संबंधित है अमृता देवी पुरस्कार। नेक्स्ट है, टाइगर के संरक्षण हेतु राष्ट्रीय उद्यान की स्थिति है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the Sariska व रणथंभौर अभ्यारण्य है टाइगर संरक्षण हेतु। नेक्स्ट है, राजस्थान के किस जिले में नेशनल वुड फॉसिल पार्क स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब जैसलमेर जिले में स्थित है national wood fossil park. Next है, सुनहरा त्रिकोण दिल्ली आगरा जयपुर पर स्थित राष्ट्रीय उद्यान है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर छह घना पक्षी विहार केवलादेव है, जो कि सुनहरे त्रिकोण पर स्थित है। नेक्स्ट है, जवाहर सागर स्थित है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कोटा में स्थित है जवाहर सागर अभ्यारण्य। नेक्स्ट है, जोजोबा पौधा राज्य में कब लाया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में लाया गया था जोजोबा पौधा। नेक्स्ट है, राज्य का वह उद्यान जो विश्व धरोहर जैव विविधता संरक्षण कार्यक्रम में चुना गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान को चुना गया है विश्व धरोहर जैव विविधता संरक्षण में। नेक्स्ट है, राज्य में सागवान वनों का अभ्यारण्य है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब सीता माता अभ्यारण्य है, जो कि सागवान वनों का अभ्यारण्य है। नेक्स्ट है, गोडावन पक्षी की आश्रय स्थली सोरसन क्षेत्र किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द बारह जिले में स्थित है सोरसन, जो कि गोडावन पक्षी की आश्रय स्थली है। नेक्स्ट है, राजस्थान को पश्चिमी रेगिस्तान को दो भागों में बांटती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पच्चीस सेमी की जो समवर्षा रेखा है वह पश्चिमी रेगिस्तान को दो भागों में बांटने का कार्य करती है। नेक्स्ट है, कितने सेमी वर्षा वर्षा रेखा राजस्थान को दो समान भागों में बांटती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब पचास सेमी की जो समवर्षा रेखा है वह पूरे राजस्थान को दो भागों में बांटने का कार्य करती है। नेक्स्ट है, काजरी आफरी राज्य में कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स जोधपुर में स्थित है काजरी और आफरी। नेक्स्ट है, सेम की समस्या से सर्वाधिक प्रभावित जिला है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स हनुमानगढ़ जिला है सेम की समस्या से सर्वाधिक प्रभावित जिला। नेक्स्ट है, मरु विकास कार्यक्रम कितने जिलों में चलाया जा रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब कुल मिलाकर सोलह जिलों में चलाया जा रहा है मरु विकास कार्यक्रम। नेक्स्ट है, मरु विकास कार्यक्रम कब शुरू हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ सतहत्तर उन्नीस सौ अठहत्तर में शुरू हुआ था मरु विकास कार्यक्रम। नेक्स्ट है, राज्य में छप्पनिया अकाल कब पड़ा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है उन्नीस सौ छप्पन विक्रम संवत में भरा था छप्पनिया अकाल। नेक्स्ट है, राज्य में कुल अभ्यारण्य है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब कुल मिलाकर छब्बीस वन्य जीव अभ्यारण्य है राजस्थान राज्य में। नेक्स्ट है, राज्य का सबसे छोटा अभ्यारण्य सबसे छोटा अभ्यारण्य कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब सज्जनगढ़ अभ्यारण्य है, जो कि सबसे छोटा अभ्यारण्य है।
नेक्स्ट है, राज्य में कितने मृगवन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब बिल्कुल करेक्ट है, कुल मिलाकर सात मृगवन है। नेक्स्ट है, राज्य में कुल चिड़ियाघर है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कुल मिलाकर पाँच चिड़ियाघर है। नेक्स्ट है, घड़ियालों एवं मगरमच्छों का प्रजनन केंद्र है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जयपुर चिड़ियाघर है घड़ियालों और मगरमच्छों का प्रजनन केंद्र। नेक्स्ट है, गोडावन पक्षी का कृत्रिम प्रजनन केंद्र है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, जोधपुर चिड़ियाघर है गोडावन पक्षी का कृत्रिम प्रजनन केंद्र। नेक्स्ट है, राज्य में बाघ परियोजना की संख्या है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है, कुल मिलाकर तीन बाघ परियोजना है राजस्थान और राज्य में। नेक्स्ट है, राज्य में जैविक उद्यान है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, कुल मिलाकर दो जैविक उद्यान है। नेक्स्ट है, राज्य का एकमात्र सर्प उद्यान है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, कोटा में स्थित है एकमात्र सर्प उद्यान। नेक्स्ट है, बाघों का घर कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स, रणथंभौर अभ्यारण्य को कहा जाता है भारतीय बाघों का घर। नेक्स्ट है, राज्य का एकमात्र त्रिनेत्र गणेश मंदिर है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है, रणथंभौर में स्थित है एकमात्र त्रिनेत्र गणेश मंदिर। नेक्स्ट है, बाघ परियोजना का जन्मदाता या राजस्थान का टाइगर मैन कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स, कैलाश सांखला को कहते हैं राजस्थान का टाइगर मैन। नेक्स्ट है, पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स, केवलादेव अभ्यारण्य को कहा जाता है पक्षियों के स्वर्ग के नाम से। नेक्स्ट है, गागरोनी तोते प्रसिद्ध है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, दरा अभ्यारण्य के प्रसिद्ध है गागरोनी तोते। नेक्स्ट है, हरे कबूतर प्रसिद्ध है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सरिस्का अभ्यारण्य के प्रसिद्ध है हरे कबूतर। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, राज्य पक्षी गोडावन, पीवना सर्प, चिंकारा, सेवण घास राज्य के किस अभ्यारण्य में पाई जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, मरु उद्यान में पाई जाती है गोडावन पक्षी, पीवना सर्प, चिंकारा तथा सेवण घास।
नेक्स्ट है, घड़ियालों का संसार कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, चंबल नदी को कहा जाता है घड़ियालों का संसार। नेक्स्ट है, चंबल व वामनी नदियों का संगम होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भैंसोरगढ़ है चंबल तथा वामनी नदियों का संगम स्थल। नेक्स्ट है, चीतल की मातृभूमि कहाँ जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से सीता माता अभ्यारण्य को कहा जाता है चीतल की मातृभूमि। नेक्स्ट है, सीता माता अभ्यारण्य कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, प्रतापगढ़ में स्थित है सीता माता अभ्यारण्य। नेक्स्ट है, उड़न गिलहरी का स्वर्ग कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से सीता माता अभ्यारण्य को कहा जाता है उड़न गिलहरी का स्वर्ग। नेक्स्ट है, काले हिरण हिरण व कुर्जा पक्षी के लिए प्रसिद्ध अभ्यारण्य है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, तालछापर अभ्यारण्य प्रसिद्ध है काले हिरण और कुर्जा पक्षी के लिए। नेक्स्ट है, कुर्जा पक्षी को स्थानीय भाषा में कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, खींचर कहा जाता है स्थानीय भाषा में कुर्जा पक्षी को। नेक्स्ट है, धोकड़ा के वनों के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, केला देवी प्रसिद्ध है धोकड़ा के वनों के लिए। नेक्स्ट है, परिंदों का घर जरकों के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, बंद बारेठ भरतपुर प्रसिद्ध है परिंदों के घर और जरखों के लिए। नेक्स्ट है, राज्य का पहला जैविक पार्क है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, नारगढ़ पार्क जयपुर है पहला जैविक पार्क। नेक्स्ट है, फुलवारी की नाल वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, उदयपुर जिले में स्थित है फुलवारी की नाल वन्य जीव अभ्यारण्य। नेक्स्ट है, रावली टाडगढ़ वन्य जीव उद्यान कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अजमेर में स्थित है रावली टाडगढ़ वन्य जीव उद्यान।